रामकृष्ण मिशन से आपका बर्सो पुराना रिस्ता है। आपने कई बार मुझे भी कहा है कि पूर्वा प्रेसिडेंट शामी आक्तोस्थानांदर जी आप उनके सेवर पहे चुके हैं। वो मैगनेट की तरह आपको बंगाल के और खीजते थे। लेकिन अनफॉर्चुनेटली इस चुनावी राजनीती में रामकृष्ण मिशन, भारत सेवस्रम संग और इसकौन को भसिता जा रहा है। एक तो ये कितना दुपतायक है आपके लिए। दूसरे आपके बंगाल के बिरोधी ये भी बोल रहे हैं। कि आपके पूरुलिया वाले सभा में रैली में वहां भारत सेवस्रम संग के महराज थे। तो वह भी क्यों मतब ये भी संग का राजनीती करण हो रहा है। पहली बात यह है कि जहां तक मेरा जीवन का सवाल है। मेरे जीवन में बंगाल की बहुत बड़ी भूमिका है। कि मैं गर छोड़ा तब मेरे दिमाग में और कुछ नहीं था। विवेकरन जी थे, बंगाल थे राम कृश्मिशन थे। और मेरा पहली जो मेरी भैठ होई, स्वामी आत्मस्तान जीस होई। तब उनकी आई भी बहुत छोटी थी, मैं तो बच्चा था। तो मुझे उन्हों निरात है किया। कई दिनों तो मैं वहारा हारां कि समिशन में, उन्होंने मुझे काफी जीवन पर मेरी मदद किया। मुझे बहुत गाइड किया। कि मैं जब निकला तब कहां जा रहा हूं मुझे मालूम नहीं था। और कौन मिलेगा, कैसे बात होगी। यह एक प्रकार से जो एक मेरी नई दुनिया की शुरुआत की एंट्री पॉइंट यही था। उन्होंने मेरी काफी मदद की। अब जिवन भर वो करते रहे हैं। अब मजा यह है कि मैं CM बना या मैं PM बना उनको कोई लिया देरा नहीं था। उनके लिए तो मेरा नरेंद्रा। वो मुझे हमेशा तू करकर बुलाते थी। मेरी मा कर मुझे तू नहीं कहते थी। आत्मस्थान ने मुझे तू कहकर बुलाते थी। आखिर कर भी। और जब मैं आस्पताल में मिलने गया तो भी वही भालता हूं का। तो वह एक अलगना का रहा है। मुझे वे कर द को लागना कर देपया दो